हेलो फूडी वेल्कम बैक टू माय चानल तो कैसे हैं आप सब लोग तो आज के इस वीडियो के लिए हमें ज़रूरत पढ़ने वाली है बेकार पढ़े हुए नोटबुक के यहां पर आपको ब्लैंक वाले नोटबुक लेने हैं यानि कि जिसमें लाइन नहीं हो वह वाले क्य आप चाहें तो चॉपिंग बॉड का भी यूज कर सकते हैं यह काम को अगर आप बच्चों को भी देगे तो वह बहुत ही मज़े लेकर करने वाले हैं तो अभी आपको करना यहां पर पेंट जिहां तो इसके लिए मैंने ले लिया एक ब्रश और सासी साथ ले ले लिया है क कुकिंग ऑईल करना है ना ही गी का यूज करना है क्यूंकि उसकी स्मेल फिर आपको केक में आएगी तभी इसके अउपर मैं ड्रिजल कर लिया थोड़ा से ओईल और आपको जैसे मज़ी आए वैसे आपको इसको ब्रॉश करना है और आप देखेंगे सिफ एक मिनिट में हम कर देंगे आपको तो अब हम एक सुखे कपड़ी की मदद से जो एक्स्ट्रा ओयल है उसे पोश लेंगे आप चाहें तो किचन नेपकिन का भी यूज़ कर सकते हैं तो एक साथ हमारे दो बटर पेपर तैयार हो के आ जाते हैं तो आपको पेपर को अच्छी तरीके से पोश ल गए ज़नी के तैकि जो आयल है वह पेपर में आ जाए और हमारा वह बिलकुल भी वेस्ट ना हो तो कि प्लेट में लगे और से भी अमारा तीसरा पेपर तयार हो के आ जाएगा आजए अराम से देखिए तो हमिह यह पर बिलकुल ही वेस्ट नहीं करना है अगर आग तीशे आप इस बटर पेपर को कैसे स्टोर करके रखेंगे अगर अलुमिनियम फॉयल का यह बटर पेपर का रोल आपके पास पूरा ना पड़ा हुआ है तो इसके ऊपर भी आप लपेट कर रख सकते हैं अगर वह नहीं है तो सिंपल आप इसे रोल कर लीजिए तो एक की ऊपर एक दस्ट ना चिपके तो हमें इसे दस्ट प्रूफ भी करना है तो मैं यूशुली जब बनाती हूं तो इसके ऊपर एक सुखा वाला पेपर लगा लेती हूं ध्यान रहे कि आपको न्यूस पेपर का यूज नहीं करना है नहीं लाइन वाला पेपर यूज करना है फिर इसके लगा लूँगी एक रबड बैन तो दोस्तों कैसा लगा आपको मेरा आज का यह वीडियो अगर वीडियो हेल्फुल रहा है तो प्लीज वीडियो को लाइक शेर चरा को सब्सकाइब करना ना भूलेगा पास में देगए बेल बटन को ज़रूर से हिट कीजिएगा ताकि मे बाइब बाइ